नमस्कार दोस्तों, आप सब मित्रोखों मेरा प्रणाम, आशा करता हूँ कि आप सब स्वस्त होंगे और अपने जीवन में मस्त होंगे, प्रति दिन की गतिवीदियों को देखकर मुझे हर पल ये सवाल खड़ा होता है, कि यहां सबसे ज्यादा मुलिवान क्या है, पैसा, सं पत्ती, वायभाव, या बड़ा पद, या प्रतिष्ठा, या नजाने कुछ और कि कुछ प्राप्त करना है, किसी लिए दोड़ना है, हम प्रति दिन देखते हैं, यहां तक कि यूट्यूब पर भी देखते हैं, कि मोटिवेशनल स्पीकर चला चला कर कह रहा है, कि दोड़ दोड़िये, भागिये, अपने लक्ष को प्राप्त करिये, रुखिये मत, उत्रा दोड़िये, उत्रा दोड़िये, बस दोड़ते ही रहिए, अपने लक्ष को प्राप्त करना है, यह हम ये भी देखते हैं, कि ब्रति दिन लोग पैसे के पीछे बावरे होकर दोड़ रहे ह यहां तक कि अपने relatives को भी पीछे शोड़ दिया है ना किसे के साथ बात करते हैं इगों में रहते हैं बस अपने जीवन में मस्त रहते है तो सबसे ज्यादा मुलिवान क्या है अब को यह कहेगा कि यहां पर तो व्यक्तिगत मुल्यों है चीजों का किसी के लिए पैसे का मुल्य है किसी के लिए गारे का मुल्य है किसी के लिए उचे पद का मुल्य है पर मैं कहता हूँ जीवन के अंतिम शन तक जो सार्तक है यसी चीज है क्या जो अति मुल्यवान है यह शब्द भी गलत है मुल्यवान क्योंकि मुल्यवान कहते हैं तो कोई ना कोई मुल्य तो निकलता है तो हम ऐसा शब्द प्रयूक करेंगे कि अती मुल्यवान चीज़ का है कि जिसका कोई मुल्य ही नहीं लगा सकता सूचिए, समझिए कि क्या है वो जो अती मुल्यवान है क्योंकि मैं भी बिमार रहा हूँ अलसराइटिस कॉलाइटिस से पास साल तक उसमें भी यही सवाल ख़ड़ा होता था और आज जब मैं कॉलाइटिस से बिलकुल तयार हूँ यहां तक कि कॉलाइटिस अब शरीर में मौजूद ही नहीं है तब इसका जवाब परिपोन रूप से मिला है कि सबसे ज़्यादा अंतिम ख्षन तक अती मुल्यवान या कि कहिए कि बिलकुल अमुल्यवान चीज जो है वो है हमारा स्वस्थ स्षरीर, शान्त, मन इस से ज्यादा मुलिवान चीज पुरे विश्व में या पुरे ब्रहमाण में कहीं नहीं प्राथमिक रूप से हमें पैसा ही दिखेगा प्राथमिक रूप से हमें संपत्ति दिखेगी प्रात्मिक रूप से हमें कोई बड़ी जॉब दिखेगी या प्रात्मिक रूप से हमें बड़ा वैभा बड़ा पद दिखेगा पर ये इल्यूजन है मैं नहीं कहता कि पैसे मत कमाईए मैं कहता हूं पैसे कमाईए मैं नहीं कहता कि जॉब मत करिये करिये पर हम महनत पर या पैसे पर या जौब पर उतना ध्यान दे देते हैं कि शरीर पर से या मन पर से या आपने एक शान्त जीवन पर से हमारा ध्यान बिलकुल हट जाता है और वो हटे हुए ध्यान के कारण शरीर एक ऐसे दूविद हमें फस जाता है या कि अस्वस्त हो जाता है कि फिर बाद में उसका तयार होना लगबग हमें असंभव देखता है और ख्याल कीजिए आप चाहे कोई भी बीमारी में फसे हो कॉलाइटीस हो या क्रॉंस हो या कैंसर हो या टाइप टू डाइबेटीस हो या नजाने अन्या और कोई बीमारी हो सब में भी किया क्या है हम उतने बेध्यान हो गए थे अपने मन और शरीर को लेकर कि वो अब हमारे लगाम में नहीं वो अब हमारे कंट्रोल में नहीं अगर पैसे से सारी चीजे ठीक हो सकती थी तो आप ने बहुत पैसा खर्च किया है अपने बीमारी को ठीक करने के लिए बड़े डॉक्टरों के पास गए हैंать वड़े बड़े अस्पतालों में दिखा करा है किसी ने कहा कि यहां जाएए आप वहां गएंगे मैंने बहुत बड़े बड़े लोगों को देखा है मैंने बहुत सारे लोगों को देखा हैं कि जो लोग बिमारी से पहले ईश्वर में बिलीव नहीं करते थे या कि इसको बस यू मामुली चीज समझते थे अब जब बिमार पड़े तो वो बहुत सारे आस्तिक हो गए या अत्यास्तिक हो गए तो क्या नहीं किया और यह सार्थक होता है कि पैसे लगा रहे हैं दवाईयों पर या अपने हेल्थ पर पश्रीर है कि रिकवर नहीं हो रहा है और हम देखते भी भारत में और विश्ववर में बहुत बड़े-बड़े अमीर लोग भी कैंसर से पीडित है और इसका कोई इलाज नहीं कैंसर तो मैज एक जरिया है टाइप टू डाइबिटीज है ओवरवेट है बोडी का या खराब डाइजेशन सिस्टम आईबीडी आईबीएस क्रॉंस अल्सराट्राट्री कॉलाइटिस या नजाने अर्थराइटिस की बीमारी है या किसी विटामिन की डेफिशिंसी है या बोडी में नजाने और कोई अन्य रोग है जिसका अभी तक साइंस को पता भी नहीं है मैं बाइबॉर्ण डिसीज की बात नहीं कर रहा है जनमजात रोगों की बात नहीं पर ऐसे रोग जो शरीर के स्वस्थ होने के बावजूद भी शरी में प्रविश करते है पर हम है कि दोड़ रहे हैं उतना दोड़ता है कि बस कमा लेना है कमाई ये जरुरत है उसके सिवा जिवन नहीं चलेगा पर उतना कमाना उतना ध्यान उस पर दे देना कि शरीर ही ना रहे है ये तो दोखे बाजे हुई अपने शरीर के साथ है और ठीक होने के बाद ये मूल ने मुझे परिपूर्णता से समझ में आया है कि सारी चीज जाए भाड में सला शरीर और मन बिग जड़ना नहीं चाहिए तो यही होता है हमारे पास कि व्यक्ति अपने जीवन के 50 साल लगा कर पैसे कमाता है और फिर वही पैसे अपने हेल्थ के पीछे लगाता है क्योंकि अब तो 50 साल के बाद शरीर वीमार पड़ेगा ही क्यों पड़ेगा सीधी सी बात है किसी भी होगी होगी या कि उसका मेंटेनस ऐगे रोज ज्यादा ही आएगा कि कम चलाएंगे तो कम मेंटेनस आएगा erात RIGHT साल तक उठीने रफ्तार से बागया मन से और शरीर से तो उसका मैंटेनुस तो बनता है अब जो कमाया है वही तो लगाना पड़ेगा तो शार्थक क्या हुआ शरीर और मन स्वस्थ शरीर और शांत मन यही यथार्थ है अंक्तिम किशन तक देखा है कभी बड़े-बड़े अस्पतालों में जाकर जो बिमार है वो तो गए है पर जो बिमार नहीं है उनके यह बात बड़े-बड़े अस्पतालों में रिशेफ्शन पर बहुत बड़ी भीड लगती है कि इसका केस या उसका केस या इसको ले लीजिए या इसको ले ल अपने पीडाओं से चिला रहे हैं। स्वस्थ शरीर से उपर इस दुनिया में कोई चीज नहीं है। सपोज ख्याल करिए कि आपके पास पांसो करोड रुपया हैं। आपके अकाउंट में हैं प्यॉर वाइट मनी। वरसाला कुछ ऐसी बिमारी हो जाती है कि आप उन पांसो करोड रुपय को भोग नहीं पाते तो क्या करेंगे उस पैसे का। मत कहिए कि बच्चे संभाल लेंगे संभाल लेंगे बच्चे पर शरीर जो भोगने वाला वो आपका है। हमें पैसे कमाने से कोई प्रॉब्लेम नहीं है। पैसे को हम भोगेंगे यह जो उसका इगो है यही दिक्कत खड़ी करता है। अब पांसो करोड कमा लीजिए और कुछ बड़ी बिमारी आ गई तो करेंगे क्या। पांसो करोड करोड नहीं होने चाहिए, मैं तो कहता हूँ होने ही चाहिए, हजार करोड होने चाहिए अकाउंट में। पर सरीर को साथ रखकर, मन को साथ रखकर, पाकि पैसे तो भर भर के है इस दुनिया में, मुझे फ्याल है, मेरे दादा बात किया करते थे, कि बैटा, हम खेत में हल चलाते थे, हमारे पास बिल्कुल पैसे नहीं थे, यहां तक कि लोगों को खेतों में खेती किया करते थे, वो जो पैसे दे दे था, उससे प्रति दिन का जीवन निर्वाह हो जाता, ना घाव में गर था, ना एक अच्छा जीवन था, तो उस टाइम पे, उस दौर में सभी के पास ऐसी चीज़े थे, कि सभी के पास पैसे नहीं थे, कुछ गिने चुने लोगों के पास थे, उनका देहान तब ही हुआ है, पिछले साल, तक्रिबन उनकी आयू रही होगी, उनका कोई बर्श सर्टिफिकेट तो नहीं था, पर तक्रिबन उनकी आयू रही होगी, सो से एकसो पांच साल, पूरा जीवन निरोगी, एक दो बार फ्रेक्चर हुआ है, एकसिडेंटली, पर ऐसा कोई बिमारी नहीं कि जो उनके शरीर को अंदर से खा जाएं, हलाकि उनकोई पास पैसे नहीं थे, पर वो जब तक जीए, तब तक सवस अहार लेकर जीए, शांत मंद से जीए, कोई चिंता नहीं, कोई तनाव, उन्होंने भी खेती किये, जगड़े भी किये होंगे, नजाने कभी तनाव भी लिया होगा, क्रोध भी किया होगा, पर उतना नहीं जितना आज की दुनिया में तनाव के लिए महाल ख़ड़ा हुआ है और आज है कि हमारे पास एक लेवल में पैसे हैं हम जी रहे हैं चांती से पर सभी के पास उतने पैसे है तो उससे हल्स क्या है, पैसा है पर साथ हो साथ स्वास्त भी होना बहुत जरूरी है, दोड़िये मत और जो बिमार है मैं उनको तो खास कहता हूं, कि मत दोड़िये, भाड में गई दोड़, अपने शरील को स्वस्त रखिए, अपने मन को शान्त रखिए, यही जीवन है, हमारे समाझ में या हमारे कभीले में या हमारे कुटुम में कि बहुत बड़े-बड़े पैसे वालों को अब कैंसर की इसनी बड़ी बिमारिया हो गई है, कि उनका कोई क्योर ही नहीं मिलता, और यह नहीं सबुत, यह साबित कभी नहीं होता, कि कैंसर सिर्फ पैसे वालों को होता है, कैंसर बिना पैसे वालों को भी होता है, पर जब बि जिनके पास पैसा है, उनको cancer होगा, तब यही ख्याला आजाए, तब यही ख्याला आएगा कि यार पैसा तो है, पर हम इस बीमारी को ठीक ही नहीं कर पा रहा है, क्योंकि जिस भी डॉक्टर के पास जाएंगे, वो कहेंगे, यारे दोस्त, मित्र इसका कोई इलाज नहीं, तो वो जीएगा, लंबी रेस में चलेगा वो, लंबी रेस में दोड़ेगा लाइफ की, क्योंकि मुल्यवान शरीर है, मुल्यवान मन है, वरना यह दोड कभी खतम नहीं होगी, यह दोड हमें यूही दोडा आती रहेगी, मैंन तो इस चीजों का आनुभव किया है, आप प्रयास करिए, जीए शानती से, मत जाये कंपरिजन में, यह आगे जा रहा है, जाने दीजिए, शरीर स्वस्त रहेगा, सब कुछ हम भोग पाएंगे, सब कुछ हम माउंट अवरेष्ट को भी देख पाएंगे, हम दुबई को देख पाएंगे, हम आबुधावी को देख अगर वहां नहीं जाएंगे, तो भाड़ में गया साला सब कुछ हम जहां रहते हैं, वहीं हम चीजों को बहुत आसानी से अनुभो कर पाएंगे, या कि देख पाएंगे, सूंग पाएंगे, बोल पाएंगे, सुन पाएंगे, खा पाएंगे, पी पाएंगे, चल पाएंग कि अगर ये सब कुछ नहीं रहेगा या कि काम करना बंद कर देगा तो फिर क्या कर लो जीए श्ट्रेस के जीवन को जीए आशा करता हूं कि मैं कुछ वीडियो मेंसे आपको कुछ मुल्य जानकार या प्राप्त होगी, और अंत में आप सभी के वितर बिराजवान, परम पिता, परम उर्जवान परमात्मा को मेरा प्रणाम, मेरा प्रणाम स्विकार करें.